आज हम बनाने जा रहे हैं सूजी का हलवा सूजी का हलवा बनाने के लिए जो इंग्रेडियंट्स हमें चाहिए उसमें हमने लिया है एक कप सूजी एक कप चीनी एक कप कुकिंग ओयल हाफ कप किश्मिश हाफ कप हमने कटा हुआ नारिय लिया है और तक्रीबन तीन से चार अदद छोटी लाइची के बीज निकाल लिये हैं और एक गलास गरम पानी सूजी हमने गरम पानी में बनानी है उससे यह जादा सॉफ्ट और ज्यादा टेस्टी बनेगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं मीडियम लो फ्लेम पे हम एक पैन लेंगे बड़े साइज के अगर हम बरतन में सूजी बनाएंगे तो अच्छे तरीके से फूलेगी और सही बनेगी अब हमने इसमें जो cooking oil लिया था वो इसमें डाल देना है और इसको हम हलका गरम करेंगे फिर इसमें हम लाइची के बीज डाल देंगे अब हमने इसमें चोटी लाइची के जो बीज निकाले थे वो डाल देने और इनको थोड़ा सा हमने इस तरह से कड़कर आना है अब इसके बाद हम इसमें सूजी डाल देंगे आपने बहुत ज़्यादा ओयल जो है वो ज़्यादा गरम नहीं करना अधर्वाइस यह होगा कि जो सूजी है वो उपर से जाजएगी और अंदर से कची रह जाएगी हमने ये सारा जो हलवा है वो लो फ्लेम पे पकाना है सूजी इसमें हमने डाल देनी है अब हम इसको मसलसल हिलाते रहेंगे जब तक कि इसका कलर गोल्डन ब्राउन आ जाए और इसमें से अच्छी सी खुश्बू आने लगे इस तरह से हमने इसको मिक्स कर देना है और लो फ्लेम पे इसको पकाते जाना है सूजी का कलर ये देखें चेंज होना शुरू हो गया है और ये गोल्डन हो रही है और इसकी खुश्बू भी आ रही है अभी हम इसको थोड़ा सा ओल भूनेंगे सर्दियों में ये है कि ये हलवा हम पूरी के लावा अगर नान या पराठे के साथ भी कहाएं तो बहुत टेस्टी लगता है इस तरह से हमने इसमें मुसलसल चमा चलाते जाना है ताके ये साब साइड से इकुली जो है वो सूजी पके और जले ना इस तरह से हम इसको थोड़ा सा और इसका कलर चेंज होने तक इसको भूनेंगे और सूजी का कलर ये देखें गोल्डन हो चुका है और अगर जितना हमें कलर चाहिए था परफेक्ट यह आ गया है अब हम इसमें एक ग्लास गरम पानी डाल देंगे पानी हमने बहुत आपने इत्याद से डालना है और ये जरम पानी डालने के साथ ही हमने इसमें चीनी डाल देनी है और इसको मिक्स करने में अब हम इसमें जो हमने किश्मिश लिया था उसमें से हाफ हम इसमें डाल देंगे हाफ जो हम गार्निश के लिए रख लेंगे इसी तरह से जो हमने नारिय लिया था कटा हुआ वह भी हम हाफ इसमें डाल देंगे हाफ गार्निश के लिए रख देंगे फ्लेम हमने बिल्कुल लो रखना है ताकि यह अच्छी तरीके से अंदर से गल जाए इसको मिक्स कर लेना है और उपर हम इसके धकन ले देंगे इसको कवर करके पकाएंगे ताकि यह डम इसको आजाए और सुजी गल जाए अब हमने इसको पकने के लिए छोड़ दिया है जब तक इसका पानी ड्राय ना हो जाए हलवा यह देखें हमारा अभी इसका पानी तकरीपन ड्राय होने वाला है और साइट से इसके उपर आ रहा है अब हम इसको हल्की आज पर और श्लेम करके दम देंगे हमने चूल आप स्लो कर देना है यहां पर और इसको दम देंगे इसका ओयल जब तक उपर आ जाए हल्वे को दम आ रहा है यह देखें ओयल इसके बहुत साइट से कनारों पे उपर आ गया है इसका मतलब है कि अब रैडी है हमने हल्वे में कभी भी पानी ज्यादा नहीं डा करता है और अगर हम इस तरह से चाते हैं जैसे कि हम आप पूरियों के साथ बजार से हल्वा लेते हैं तो पानी भी हमने मेजर्मेंट का डालना है यह देखें बहुत खुबसूरा तब हल्वा हमारा रडी हो गया है अब हम इसे डिश आउट करते हैं अब यह बहुत गरम है इसको निकालके इसके उपर गारनी मियसमिल्ला रमानरहीम इस तरह से एप डालने किसी भी आपने पसंद के बाउर में डाल सकते हैं और इसके ऊपर हमने ना्रियल और किश्मिश्च जो हमने रखा था काट के बचाया हाफ इसमें से उसकी गार्णिश कर लेंगे हलवा हमारा रैडी हो गया है अब हम इस पर गार्णिश कर लेंगे जो हमने नारियल बचाया था थोड़ा सा वो इसके उपर स्प्रिंकल कर दें किश्मिश डाल दें बहुत यह देखें इसका अच्छा कलर आया है और फुश्बू भी बहुत अच्छी आ रही है सर्दियों में बनाएं जटबट से यह रेडी हो गया है और इंजॉय करें तो हमारा हलवा अब रेडी है अगर आपको हमारी रैसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक करें और चैनल सब्सक्राइब करें थैंक यू